मुबारक हो दोस्तों, आपके देश का प्रधानमंत्री इस तरीके की ओछी भाषा पे उतर आया है कि जिसका कोई सवाल नहीं है, इसका कोई कंपैरिजन नहीं करा जा सकता। इतना ज़्यादा स्टूप लो कर गया है, बिलो the belt hit कर रहा है अपने अपोजिशन को। क्योंकि दोस्तों इनके पास किसी भी तरीके का कोई एजेंडा नहीं है इलेक्शन में लड़ने के लिए, तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ ये लोग अपने अपोजिशन को गालियां दे देकर ही अपना काम चला रहे हैं। लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, थोड़ा सा समय में पीछे लेके जाना चाहूँगा कि जब मोदी जी ने अपने अपोजिशन को गालियाँ दी, गंदी गंदी भद्दी भद्दी गालियाँ दी, तो उसके बाद इलेक्शन में क्या हुआ दोस्तों? चाहे मोदी जी की जितनी पॉपुलैरिटी हो, मोदी जी को जितना भी पसंद करते हो, उनके जो बच्चे अंधभक्त हैं, प्यारे प्यारे अंधभक्त हैं, वो चाहे मोदी जी को जितना भी पसंद करते हो, लेकिन मेजॉरिटी जनता हमेशा ऐसे ऐसे लीडर के साथ जाती है जो अपनी भाषा को एक बैलेंस क्रिएट करके रखता है और इस तरीके की गंदी बातें, नीच हरकतें या फिर नीच बात, नीच भाषा का जो उपयोग है वो इलेक्शन में नहीं करता। इसके एग्जाम्पल पे अगर मैं बताना चाहूँ आपको तो कर्नाटका का इलेक्शन, इनफैक्ट उसके बाद अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश, राजस्थान का इलेक्शन, जहाँ पर मोदी जी ने वो बात कही थी कि congress की विधवाओं को, कौन सी विधवा को पेंशन जाती है, वो स्टेटमेंट पास किया था। या फिर कर्नाटका की अगर मैं बात करूं तो माँ बेटे से काम नहीं चला तो माँ भी आ गई, ये सब बातें जब प्रधानमंत्री ने बोली थी, तो इसका किसी भी तरीके से प्रधानमंत्री को, मोदी जी को किसी भी तरीके से इसका कोई फ़ायदा नहीं मिला। लेकिन जो आदमी अपनी आदत से मजबूर हो जाता है दोस्तों, वो ऐसी हरकतें करना छोड़ ही नहीं सकता। ये फ़ोटो देखिए आप इस साइड और देखिए इस आदमी को। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि मैं बोलूँगा कि आदमी जैसा दिखता है ये आदमी वैसा है नहीं, लेकिन दोस्तों मैं ऐसा नहीं बोलूँगा। ये आदमी जैसा दिखता है ये आदमी वैसा ही है। ये आदमी जैसा घटिया दिखता है शक्ल में, इसका चरित्र भी वैसा ही घटिया है। किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया गया, पहले आप एक बार ज़रा खुद ही सुन लीजिए कल की लखनऊ की रैली के अंदर।
आपके पिताजी को आपके राग दरबारियों ने मिस्टर क्लीन बना दिया था, गाजे बाजे के साथ मिस्टर क्लीन मिस्टर क्लीन चला था, लेकिन देखते ही देखते भ्रष्टाचारी नंबर 1 के रूप में उनका जीवन काल समाप्त हो गया।
तो दोस्तों सुनिए आपने क्या बात बोली नरेंद्र मोदी जी ने। इन्होंने बोला कि rahul gandhi को इन्होंने बोला कि आपके पिताजी की ज़िंदगी एक भ्रष्टाचारी के रूप में ख़त्म हो गई, एक नंबर 1 भ्रष्टाचारी के रूप में ख़त्म हो गई। ये बात बोली अपने बाकी भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। दोस्तों कोई एजेंडा नहीं है, कोई बात नहीं है, कुछ भी किसी भी तरीके की कोई चीज़ नहीं है। क्या मैं डेवलपमेंट करूंगा, मैं इंडस्ट्रीज़ को कैसे बेटर करूंगा, जो PSUs, जो बैंक्स की पॉटी निकली पड़ी आज की डेट में, जो सरकारी बैंक्स की हालत खस्ता हुई पड़ी आज की डेट में, मैं उनको दोबारा रिवाइव कैसे करूंगा, नहीं, इन सब के बारे में बात नहीं है। बात यह है कि तुम्हारे पिताजी कैसे मौत मरे, तुम्हारी माताजी कैसी मौत मरी, तुम्हारे पिताजी कितने बूढ़े हैं, तुम्हारे पिताजी कितने कैसे हैं, और तुम्हारे दादाजी कैसे थे, तुम्हारे नानाजी कैसे थे। सिर्फ और सिर्फ ये सब बातें हैं जो इस पूरे इलेक्शन में हमारे को सुनने को मिली। और जैसे कि मैंने दोस्तों आपको बताया है कि जो आज का वोटर है वो इन सब चीज़ों को कतई भी पसंद नहीं करता। modi ji पता नहीं किस मुगालते में चल रहे हैं, उनको समझ नहीं आ रहा, और एक्चुअली मुगालते में भी नहीं चल रहे, उनके आसपास जो वो सराउंडेड है वो अंधभक्तों से सराउंडेड है। उनके अंधभक्तों में एक बैक्टीरिया फैला हुआ है, वो है नेगेटिविटी का बैक्टीरिया। और उनको ऐसी बातें सुनने में मज़ा आता है कि जब congress को गाली दी जाती है, congress के खिलाफ ऐसी नीच बातें करी जाती हैं। मैं कोई congress का सपोर्टर नहीं हूँ, मैं किसी भी पार्टी का सपोर्टर नहीं हूँ। इनफैक्ट मेरे सारे दर्शक ये जानते हैं कि मैं कितना अनबायस तरीके से हर पार्टी की पोल पट्टी खोलता हूँ, हर पार्टी की पूरी तरीके से अच्छे तरीके से धो डालता हूँ अच्छे तरीके से। लेकिन इस तरीके की भाषा को सपोर्ट दोस्तों मैं नहीं करता, क्योंकि इस तरीके की भाषा जो होती है वो अल्टीमेटली हमारे देश के ओवरऑल पॉलिटिकल सिनेरियो को नीचे लेकर आ रही है। मैं चाहता हूं कि हमारे देश में अच्छी पॉलिटिक्स आए, हमारे देश में जो युवा है, जो आम जनता है, जो मिडिल क्लास लोग हैं, वो अपने बच्चों को politics as a career suggest करने लगे, जिससे पॉलिटिक्स में एक हेल्दी कंपटीशन आए। ठीक वैसे ही जैसा मल्टीनेशनल कंपनीज में होता है, ठीक वैसे ही जैसा बाहर की कंपनीज में, इंडियन कंपनीज में होता है, जहाँ पर एक हेल्दी कंपटीशन होता है और फिर उस हेल्दी कंपटीशन का फ़ायदा मिलता है उस कंपनी को। उसी तरीके से मैं चाहता हूँ एक हेल्दी कंपटीशन पॉलिटिक्स में आए, उसका फ़ायदा मिले हमारे देश को, सिंपल सी बात। और ऐसी भाषा यूज़ करने वाले लोग कभी भी हमारे देश में हेल्दी कंपटीशन वाली पॉलिटिक्स नहीं लेकर आने वाले। इनफैक्ट और डिस्करेज करने वाले हैं उन लोगों को जो लोग कभी सोच सकते हैं फ्यूचर में चल के कि अपने बच्चों को पॉलिटिक्स में भेजें। दोस्तों लेकिन इससे बड़ी बात यह है कि अगर ये बात जो modi ji ने बोली है, ये ओछी घटिया बात, अगर यही बात rahul gandhi बोलते, अगर यही बात अखिलेश यादव बोलते, अगर यही बात मायावती बोलती, अगर यही बात ममता बनर्जी बोलती, कोई भी अन्य नेता अगर इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करता, modi ji तो बहुत बड़ी चीज़ है, मैं तो कह रहा हूँ मनोज तिवारी के खिलाफ जो छोटा सा अगर एक नेता इनका, उसके खिलाफ इस तरीके की भाषा इस्तेमाल करी जाती तो किस तरीके से उसको बैशअप कर दिया जाता, सोशल मीडिया पे बैशिंग करी जाती, उसके अगेंस्ट ट्रेंड चला दिए जाते। और इनकी जो आर्मी है, सबसे बड़ी आर्मी, गोदी मीडिया की आर्मी, वो इनको किस तरीके से बचाने के लिए उतर आती मैदान में, ये आप लोगों को मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है, आप लोग इस चीज़ को भली भांति जानते हैं। लेकिन दोस्तों ये बात क्योंकि modi ji ने बोली है तो ना इसके ऊपर गोदी मीडिया कुछ बोलेगी, ना इसके ऊपर ट्रेंड्स चल रहे हैं। ट्विटर के ट्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने से ठीक पहले मैंने ट्विटर के ट्रेंड्स देखे, कोई ट्रेंड नहीं है जो इसके अगेंस्ट चल रहा है। modi ji की भाषा is acceptable, modi ji की भाषा के अगेंस्ट आपको कोई ग्रज ही नहीं है, आप उसको अपोज ही नहीं कर रहे हैं। तो कल को ये भाषा आपके लिए भी इस्तेमाल होगी। अगर जो लोग अपने ऊपर जिसके ऊपर अत्याचार हो रहा होता है, दोस्तों ये बात आप ध्यान से सुनिए, जिसके ऊपर भी अत्याचार हो रहा होता है उसमें उस आदमी का भी दोष होता है जिसके ऊपर अत्याचार हो रहा होता है, सिर्फ करने वाले का दोष नहीं होता। आज आप modi ji को ढील दे रहे हो इतनी सारी बातें करने की अपने विपक्ष के लिए, कल को वो आपके साथ भी इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि आप उनके स्लेव बन जाओगे।
आप उनके स्लेव बन जाओगे पूरी तरीके से और आपके पास कोई भी रास्ता नहीं बचेगा। संघीय लोकतंत्र के बारे में आपको मैं बता चुका हूं, अगर आपने नहीं देखी वो वीडियो तो आई बटन पे दबा के उस वीडियो को भी देख लीजिए। संघीय लोकतंत्र के बाद आपके पास कोई रास्ता नहीं बचेगा। और फिर मोदी जी जैसी भाषा का इस्तेमाल आज की डेट में rahul gandhi के लिए कर रहे हैं, जैसे अखिलेश यादव के लिए कर रहे हैं, जैसे वो मायावती के लिए कर रहे हैं, उस तरीके की भाषा के उपयोग आपके ऊपर वो करेंगे। आपके घर में घुस के आपको बिलो the belt hit करेंगे मोदी जी, उनके सारे नेता, और आप लोग बैठ के सिर्फ तालियां बजाना, सिर्फ इसका तमाशा देखना और फिर उसके बाद खुद ही को ब्लेम करना दोस्तों, क्योंकि हमारे जैसे लोगों की तो इसमें गलती नहीं होगी। हम तो आवाज़ लिटरली बार बार उठा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग भी जागो किसी तरीके से, आप लोगों को भी ये बात समझ आए। लेकिन दोस्तों इस चीज़ को और भी अगर हम गहराई से देखें तो इस चीज़ को ऐसा भी समझ सकते हैं कि मोदी जी की मेंटालिटी किस तरीके की है और ये bjp वालों की, ये अंधभक्त जो है, इनकी मेंटालिटी किस तरीके की है कि ये किसी भी लेवल पे नेगेटिविटी पे चले जाते हैं जब इनको दिखता है कि इनका सामने वाला इनको कहीं ना कहीं हरा सकता है। मतलब everything is fair in love and war हमने सुना था, लेकिन फिर भी एक बेसिक एक जगह होती है जहाँ पर आके आप रुक जाते हैं। अगर आप किसी से लड़ाई कर रहे हैं, अगर आप किसी से लड़ाई करते करते एक फ्रेंडली फाइट भी चल रही है या फिर अगर एक मैच भी चल रहा है WWF का, तो भी उसमें एक हदें होती हैं, एक सीमाएं होती हैं। या क्रिकेट मैच चल रहा होता है तो कहीं ऐसा नहीं देखा हमने कि क्रिकेट मैच में बैट से ही अगर हार रही हो कोई टीम तो बैट से दूसरे प्लेयर्स की पिटाई करने लग जाए। ये कहाँ का नियम होता है, ये कहाँ का कानून है, ये कहाँ के एथिक्स हैं? और इसी एथिक्स को किल करने में लगे हैं मोदी जी पॉलिटिक्स के अंदर। यकीनन मोदी जी नए ट्रेंड्स लेकर आए, यकीनन मोदी जी ने एक ऐसा क्रिएट कर दिया है माहौल कि हर बंदा प्रोएक्टिव हो गया पॉलिटिक्स में, हर बंदा कहीं ना कहीं बात करता है चीज़ों के बारे में, हर चीज़ के बारे में। लेकिन मोदी जी सब चीज़ों के बारे में बात करना भूल गए। मोदी जी घटिया भाषा पे उतर आए और घटिया भाषा का ही ट्रेंड भी लेकर आ रहे हैं साथ साथ। आज मोदी जी ये भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं, कल rahul gandhi भी करेंगे, परसों अखिलेश यादव भी करेंगे, मोदी जी के खिलाफ करेंगे। अल्टीमेटली क्या होगा दोस्तों, कीचड़ क्रिएट हो जाएगा, एक मेसअप क्रिएट हो जाएगा सारे में, और उसका जो सबसे बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा वो आपके और मेरे ऊपर भी नहीं पड़ेगा, वो पड़ेगा हमारी आने वाली जनरेशन्स के ऊपर, हमारे शायद बच्चे या उनके बच्चों के ऊपर। तो प्लीज़ इस चीज़ के ऊपर ध्यान दीजिए और अगर आप लोग अभी तक वोट कर कर नहीं आए हैं तो इस चीज़ को जब आप वोटिंग का बटन दबाने जाएं तो ज़रूर अपने दिमाग में, अपने जहन में रखिए कि जो भाषा आज rahul gandhi के खिलाफ यूज़ करी जा रही है वो भाषा कल को आपके लिए भी यूज़ हो सकती है। उस चीज़ का शिकार कल को आप चल के भी बन सकते हैं। और अगर ऐसा भी नहीं हुआ तो हमारे देश का सबसे ज़्यादा नुकसान आज की डेट में इस भाषा की वजह से हो रहा है। क्या सोच रही होगी फॉरेन मीडिया हमारे बारे में, मजाक उड़ रहा है हमारा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं, बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच पाए। अगर आप लोग फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हैं तो वहां जाके भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Patreon का भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूं, वहां पर भी मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। अनबायस्ड जर्नलिज्म को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए दोस्तों। अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।